हेलो दोस्तो मैं कनहिया एक बाई फिर से स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपनी YouTube चैनल English क्यान पे जहां पे आपको स्कूल, कॉलेजेज एन स्टेडी से जुड़ी टिप्स और अपडेट्स मिलती रहती हैं तो दोस्तो आज की इस वीडियो में भी मैं आपको एक अपडेट के बारें बताने वाला हूँ अगर आप इस साल दिल्ली इन्वेस्टी के PG कोर्स में एडिमीरिशन लेना चाहते हैं और आपने अभी तक अपना रजिस्टेशन नहीं किया है तो अब भी आपके पास एक और है तो आज की अपडेट इसी के रिगार्डिंग होने वारी है इसे पहले वाली वीडियो में मैंने एक और अपडेट के बारें बात कही थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि दिल्ली इन्वेस्टी की जो रजिस्टेशन की लाफ्ट डेट है PG कोर्स के लिए वो 15th of May है औ आपकी 15th में लाफ्ट डेट है रिजिस्टेशन की उसके अलावा भी डेट एक्सेंड हो सकती आगे के लिए तो सेम अभी यही अपडेट आई है दिल्ली इन्वेस्टी की तरफ से कि जो आपकी रिजिस्टेशन की लेटेस्ट डेट है वो अब एक्सेंड कर दी गई है और अब आप अपना रिजिस्टेशन 10 जून तक कर सकते हैं तो चलिए मैं आपको एक बार यह ओफिशल नोटेश भी दिखा देता हूं तो यह अभी हम दिल्ली इन्वेस्टी की जो ओफिशल एड्मीशन की वेबसाइट है उस पोडल पे है और यहाँ पे जाओ आप नीचे की तरब जब स्क्रॉल करेंगे तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा नोटिस अनाउस्मेंट तो यहां पर आपको लैप्ट हैंड पर कॉर्णर पर देखिए आप नोटिस अनाउस्मेंट यहां पर आपको क्लिक कर देना है सिंपली नोटिस अनाउस्मेंट पर क्लिक करने क that the date of registration for post graduation admission has been extended up to 10th June 2022 तो यहां पर आप simply पूरा आपका clear हो गया है कि आपकी जो registration की last date है वो आपके 10th June हो चुकी है तो अब आप अराम से अपना जो registration है वो 10 जून तक करवा सकते हैं और इसी तरह फिर आगे क्या process रहने वाला है like 10 June के बाद फिर क्या process रहेगा वो आपको मैं next वीडियो में बताऊंगा कि जैसे ही 10 June तक आपके registration बंद हो जाएंगे उसके बाद फिर जिन बच्चों ने अपना registration form में कुछी गलतियां कर दिया तो वो अभी 10 June तक इंतजार करें उसके बाद फिर क्या further process होने वाला है I will be telling you everything तो अभी तो आप अपना registration कर सकते हैं 10 June तक So all the very best and अराम से अपना registration करेंगा कोई भी किसी प्रकार की गलती मत किजेगा अगर आपको अपना registration खुद ही करना मोबाईल से तो आप मेरी एक वीडियो देख सकते हैं जिसमें मैंने बताया कि खुद अपना मोबाईल से किस प्रकार से आप registration कर सकते हैं ताकि किसी भी प्रकार की गलती की कोई संभावना ना रहे और उसमें मैंने एक एक चीज step by step बताई है कि क्या क्या चीजे कोई कौन सी information किस तरह से भरनी है तो please don't do any mistake तो यही ते आज की वीडियो so thank you so much for watching this video मिलते हैं इसी प्रकार की next video में and next update में बांकि अपनी preparation आप अच्छे से करियेगा ताकि आपका जो exam है वो best से best जाए और आपका जो admission हो सके so all the very best to everyone thank you so much once again